Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, विंटर फ्लावरिंग तो चल ही रही है। विंटर के फ्लावर्स फुल ब्लूमिंग पे हैं और बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग दे रहे हैं हमें, हमारे गार्डन में मतलब भरे हुए हैं। लेकिन अब टाइम ऐसा आ गया है कि हमें साथ के साथ अपने summer प्लांट्स की भी तैयारी कर लेनी है। ये बिल्कुल सही समय है जब दिन का समय थोड़ा, दिन के समय में थोड़ी गर्माहट आ गई है, तो हमारे जो summer के flowering plants होते हैं जो हमें हैवी फ्लावरिंग देते हैं summer में, जो कि विंटर में डॉर्मेंसी में चले जाते हैं, तो अब हमें उन्हें उन पे काम करना स्टार्ट करना है। तो देखिए summer के प्लांट्स इस तरह से हो जाते हैं, लेकिन अब इन पे नए नए शूट्स निकलना स्टार्ट हो गए हैं। ये अपना ये एक सिंग, सिग्नल देते हैं कि अब इनका ग्रोइंग पीरियड स्टार्ट हो रहा है और अब इन्हें खाने पीने की अच्छे मतलब फर्टिलाइज़र देने की और इनकी केयर करने का टाइम आ गया है। तो ये तो मैं आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। आज मैं आपके साथ पहले शेयर कर रही हूँ हमारे summer प्लांट्स के नेम, क्योंकि हमारे कुछ बिगनर्स हैं जिनकी रिक्वेस्ट है कि हमें summer के flowering plants के नेम बताइए। तो सबसे पहला है hibiscus, जो कि बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देता है हमें summer में। थोड़ी सी इसकी केयर करनी होती है, केयर टिप आपको आगे शेयर की जाएगी। वैसे ये बहुत अच्छा हार्डी प्लांट है। सेकेंड प्लांट जो है वो है sunflower. sunflower भी जो बड़ा वाला और मिनी वाला सारे ही sunflower बहुत अच्छी flowering karte hain। और उसके बाद है zinnia. zinnia मेरा मोस्ट फेवरेट प्लांट है और इन्होंने मुझे लास्ट ईयर बहुत अच्छी फ्लावरिंग दी है। और एक्जोरा, एक्जोरा भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग देते हैं, एकदम भर भर के ब्रांचेस, मतलब जितना इसे आप बुशी करोगे उतनी अच्छी फ्लावरिंग ये देते हैं। और इसके बाद है मोगरा। मोगरा भी summer में बहुत अच्छी ब्लूमिंग करता है और इसमें खुशबू भी रहती है। और इसके साथ के साथ जैस्मिन फैमिली के सारे प्लांट जैसे चांदनी, चांदनी में डबल चांदनी, सिंगल चांदनी, मिनी चांदनी, सारे ही बहुत अच्छी flowering karte hain फ्रेंड्स। मैं आपको सिर्फ नाम बता रही हूँ, केयर्स मैं इनकी बाद में शेयर करूँगी, अभी शेयर करूँगी तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। इसके बाद जो flowering plant है जो कि हैवी flowering करता है वो गोम्फ्रेना, और ये भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं, बहुत सुंदर लगता है और ये एक पॉम-पॉम की तरह दिखता है, बहुत ही ब्राइट कलर्स होते हैं इसमें और बहुत सुंदर दिखता है। और इसके बाद है विंका। विंका तो सदाबहार है, सभी जानते हैं उसके बारे में। और मुसेंडा, मुसेंडा भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है summer में और इसमें भी काफ़ी सारे कलर्स आते हैं और बड़े-बड़े से फ्लावर्स हो, एक्चुअली वो उसके पेटल्स होते हैं, फ्लावर्स तो इसके छोटे-छोटे से होते हैं, लेकिन बहुत अट्रैक्टिव दिखते हैं। जो इसके पेटल्स कलरफुल होते हैं बहुत अट्रैक्टिव दिखते हैं। इसके बाद है ये टिकोमा। टिकोमा में भी कुछ कलर्स आते हैं, येलो, ऑरेंज, बहुत गुच्छों में फ्लावरिंग देते हैं। ये एक वाइन की तरह भी जाता है, एक बुश में भी जाता है।
और इसके बाद है अल, ये कनेर, सॉरी कनेर है ये, और ये भी बहुत अच्छी flowering देता है, बहुत प्यारा दिखता है इसका फ्लावर भी। और एक आता है पिंक कनेर, वो ये बहुत ही आसानी से लग जाता है, उसमें बहुत कलर आते हैं पहले वाले में। और ये जो है ये है चंपा फ्लूमेरिया, ये भी summer का प्लांट है और बहुत बड़ा प्लांट बन जाता है ये, इसमें भी बहुत flowering होती है और इसके फ्लावर कितनी सुंदर दिखते हैं। और ये है अलामंडा, अलामंडा में भी बहुत सुंदर flowering होती है, इसका फ्लावर भी बहुत अट्रैक्टिव दिखता है। हालांकि इसमें और भी कलर्स आते हैं, एक पर्पलिश कलर भी आता है, बहुत बहुत सुंदर दिखता है, पिंक भी आता है इसमें, एक वाइन के जैसे जाता है ये भी। और ये है ब्लीडिंग हार्ट, ब्लीडिंग हार्ट पे भी बहुत अच्छी flowering होती है, गुच्छों में flowering होती है, ये भी एक वाइन की तरह जाता है। पॉट में हम इसे लगाते हैं तो एक बुश की तरह भी फैलता है। और इसके बाद है मधुमालती, रंगून क्रीपर भी बोलते हैं इसे, झुमका बेल भी कहते हैं। और इसमें आप देखते हैं जिस तरह से आपको इस पिक में दिख रहा है ना, वैसे ही ये flowering करते हैं, बहुत ही सुंदर। और ये है अपराजिता, अपराजिता में भी बहुत अच्छी flowering होती है, लो मेंटेनेंस प्लांट है, बहुत ही आराम से लग जाता है, कलर्स भी आते हैं वाइट और पिंक। और ये है बोगनवेलिया, बोगनवेलिया को तो सारे ही लोग जानते होंगे, आपने रोड साइड पे इसे लगा हुआ देखा होगा कई बार। और ये पूरे मतलब एक गेट को कवर कर देते हैं, इतनी अच्छी flowering देते हैं। इसके बाद है फ्रेंड्स हमारे बहुत ही मोस्ट मोस्ट flowering plant जो कि summer में हमारे गार्डन में, एक्चुअली ये summer और रेन दोनों में ही flowering करते हैं, लेकिन पूरे हमारे गार्डन को अट्रैक्टिव कर देते हैं। अगर कोई भी हमारे गार्डन में फ्लावर्स नहीं लगे, सिर्फ ये भी लगे ना मॉस रोज़ के काफ़ी सारे, तो बहुत सुंदर दिखते हैं। छोटे-छोटे से फ्लावर्स, बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट है। इसी तरह से होता है पर्सलेन, पर्सलेन का भी कोई मेंटेनेंस नहीं चाहिए होता है, बहुत अच्छी flowering करता है ये भी। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ summer के प्लांट्स जो कि मैंने आपके साथ शेयर किए। इनकी केयर टिप मैं आगे शेयर करती रहूँगी आपके साथ। ऐसे तो और भी ढेरों summer के प्लांट्स हैं, लेकिन एक साथ इतना बताना एक वीडियो में नहीं हो पाएगा। अगर आप चाहेंगे तो मैं आगे भी शेयर कर दूंगी, आप कमेंट करिएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी और भी नेम्स और कुछ वाइन्स भी बताऊंगी अलग से, जो क्रीपर की तरह या वाइन की तरह जाते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक तो करना बनता है ना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा please. Okay friends, bye, happy gardening.